रसोई में आपका स्वागत है। आज हम बहुत ही हेल्दी गोंद के लड्डू बनाएँगे। इसे हम बिना चीनी के बनाएँगे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और सर्दियों में ये हमारे हेल्थ के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए हम कुछ ड्राई फ्रूट्स लेंगे। एक कप काजू लेंगे, एक कप बादाम लेंगे, दो कप मखाना लेंगे, आधा कप किशमिश लेंगे, एक चौथाई कप पिस्ता लेंगे, एक कटोरी गोंद लेंगे। ये बारीक वाले गोंद है। अगर आपके पास मोटे वाले गोंद है तो उसे आप कूट के बारीक कर लें। एक बड़ा चम्मच इलायची का पाउडर लेंगे, एक कप गुड़ लेंगे ग्रेट किया हुआ, एक कटोरी घी लेंगे, आधा कप नारियल का पाउडर लेंगे, एक कप गेहूँ का आटा लेंगे। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। कढ़ाई गर्म होने के रख देंगे। अब उसमें एक बड़ा चम्मच घी डालेंगे। गैस का फ्लेम लो पे रखेंगे। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके गोंद को फ्राई करेंगे। एक बार में सारा गोंद ना डालें, थोड़ा थोड़ा करके ही इसे फ्राई करना है। इसे धीमी आंच पर लगातार चलाते हुए भून लेंगे। गोंद अच्छे से फ्राई हो गए हैं, हम इसे निकाल लेंगे। इसे इतना ही फ्राई करना है। इसी तरह से सारे गोंद को फ्राई कर लेंगे हम धीमी आंच पे। लगातार चलाते रहें इसे। थोड़ा घी और डालेंगे इसमें। थोड़ा थोड़ा करके गोंद को फ्राई कर लेंगे। ये देखिए सारे गोंद को मैंने फ्राई कर लिया है। अब हम बादाम भूनेंगे, बादाम डालेंगे इसमें। बादाम भूनने में थोड़ा समय लगता है, इसलिए पहले हम बादाम को फ्राई करेंगे थोड़ी देर के लिए। अब हम इसमें काजू भी डाल देंगे, इसे भी क्रिस्पी होने तक भून लेंगे। काजू बादाम अच्छे से भुन गए हैं, इसे निकाल देंगे। अब हम एक चम्मच घी और डालेंगे इसमें। मखाने भी इसे फ्राई कर लेंगे इसमें। इसे हम क्रिस्पी होने तक भून लेंगे। ये देखिए मखाने अच्छे से भुन गए हैं, अच्छे से क्रिस्पी हो गए हैं। इसे इतना ही भुने। अब हम इसे निकाल देंगे। अब हम एक चम्मच घी और डालेंगे। पिस्ता भी हम भून लेंगे क्रिस्पी होने तक। आप चाहें तो काजू बादाम के साथ ही इसे भून सकते हैं। इसे निकाल लेंगे। एक चम्मच घी और इसमें डालेंगे। इसमें किशमिश भी फ्राई कर लेंगे हम थोड़ी देर के लिए धीमी आंच पे। सारी चीज़ों को धीमी आंच पे ही फ्राई करना है। निकाल लेंगे, किशमिश अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब हम इसे नारियल का पाउडर भी डाल देंगे। इसे बिना घी के धीमी आंच पे भूनेंगे। लाइट गोल्डन होने तक इसे भूनेंगे। ये देखिए नारियल अच्छे से भुन गया है, इसे हम निकाल देंगे।
हम बचा हुआ सारा घी अब कढ़ाई में डाल देंगे। अब हम आटे को डालेंगे इसमें। आटे को भी भून लेंगे धीमी आंच पे। धीमी आंच पे भूनें इसे लगातार चलाते हुए। आटे में घी थोड़ा कम लग रहा है, हम आधा कटोरी घी और लेंगे। इसमें तीन चम्मच घी डालेंगे। मिक्स करेंगे इसे अच्छे से, धीमी आंच पे भूनेंगे इसे। थोड़ा घी और डालेंगे, दो चम्मच। लाइट ब्राउन होने तक इसे भून लेंगे आटे को। आटा अच्छे से भून गया है, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब हम गोंद को क्रश कर लेंगे कटोरी या प्लेट से, ये आसानी से हो जाता है। इसे बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है, दरदरा क्रश करना है। ये हाथों से भी आसानी से क्रश हो जाते हैं। ये देखिए इस तरीके से कर लें। गोंद अच्छे से क्रश हो गए हैं। हम एक मिक्सर ग्राइंडर लेंगे, मखाने को दरदरा ग्राइंड कर लेंगे। मखाने का बारीक पाउडर नहीं बनाना है, इसे दरदरा ही ग्राइंड करना है। ये देखिए इस तरीके से कर लें सारे मखाने को। अब हम इसे आटे में मिक्स कर देंगे। हम सारे ड्राई फ्रूट्स को भी ग्राइंड कर लेंगे दरदरा। किशमिश को ना करें, सिर्फ काजू बादाम और पिस्ता को ही दरदरा ग्राइंड करना है। देखिए सारे ड्राई फ्रूट्स को मैंने दरदरा ग्राइंड कर लिया है। अब हम आटे को, आटे में सारे चीज़ों को मिक्स करेंगे। ड्राई फ्रूट्स इसमें मिक्स कर देंगे। इसमें किशमिश भी ऐड कर देंगे, नारियल का पाउडर डाल देंगे, गोंद भी मिक्स कर देंगे इसमें, इलायची का पाउडर डाल देंगे। अगर आपका मिश्रण बहुत ज़्यादा ठंडा हो गया है तो आप उसे गैस पे रख के गर्म कर सकते हैं थोड़ी देर के लिए धीमी आंच पे, क्योंकि थोड़े गर्म मिश्रण में ही गुड़ को मिक्स करेंगे हम। ये देखिए सारे मिश्रण मिश्रण को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें गुड़ मिलाएंगे। ये ग्रेट किया हुआ गुड़ है, गुड़ को बारीक करके ही इसमें मिलाएं और मिश्रण थोड़ा गर्म रहेगा तो गुड़ अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अब हम इसे मिक्स करेंगे इसमें, इसे हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे। मिश्रण को थोड़ा गर्म करके ही गुड़ मिक्स करें, ये आसानी से पिघल जाता है गुड़ इसमें।
अच्छे से मिक्स हो गया है। लड्डू बाइंड करके देखेंगे, ये अभी बाइंड नहीं हो रहा है। अब हम इसमें थोड़ा घी मिलाए, मिलाएंगे। ये बचे हुए घी को मैंने अच्छे से मेल्ट कर लिया था। तीन चम्मच घी मिलाएंगे इसमें, मिक्स कर लेंगे इसे अच्छे से। अब इसका लड्डू बाइंड करेंगे। ये आसानी से बाइंड हो जाता है। अगर आपका बाइंड नहीं हो रहा है तो आप इसमें घी थोड़ा और मिक्स कर लें। ये देखिए, इस तरीके से लड्डू बाइंड कर लेंगे। इसी तरीके से सारे लड्डू को हम बाइंड कर लेंगे। लड्डू का साइज़ बड़े छोटे आप अपने पसंद के अनुसार बना सकते हैं। इसी तरीके से सारे लड्डू को बना लेंगे। ये देखिए, इतने से मिश्रण में इतने लड्डू बनकर तैयार हैं। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, ये आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें।